रिसर्च, इनोवेशन, इंक्यूबेशन और स्टार्टअप्स के लिए एक नया टेम्परामेंट देश में विकसित किया जा रहा है। देश भर के स्कूलों में बन रही अटल टिंकरिंग लैब्स हो, अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स हो, जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंधान का हमारा संकल्प आज और सशक्त हो रहा है। इस सशक्तिकरण का गवाह हमारा श्रीनगर बना है, जम्मू कश्मीर बना है। साथियों, ये स्टार्टअप india अभियान का ही असर है कि आज भारत चीन और अमेरिका के बाद तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट-अप नेशन बन गया है। बीते तीन चार वर्षों में पंद्रह हजार से अधिक स्टार्टअप्स रिकॉग्नाइज किए जा चुके हैं। इनमें से भी लगभग 50% स्टार्टअप टियर वन, टियर टू शहरों में स्थापित रहे हैं। साथियों, स्टार्टअप के साथ साथ देश के ग्रामीण इलाकों में टेक्नोलॉजी का विस्तार भी हमारी प्राथमिकता में है। आज देश भर में तीन लाख से अधिक कॉमन सर्विस सेंटर ग्रामीणों को डिजिटल सेवाएं तो दे ही रहे हैं, लाखों युवाओं को रोजगार से भी जोड़ रहे हैं। आज बांदीपुरा में राज्य का पहला ग्रामीण बीपीओ भी खुल गया है। इससे बांदीपुरा के युवाओं के लिए नए अवसर का द्वार खुला है। भाइयों और बहनों, जितने भी प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास और उद्घाटन आज किया गया है, ये देश के ऐसे जिलों में शुरू किया जा रहा है जो विकास की दौड़ में आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। रूसा के दूसरे चरण में देश के पौने चार सौ जिलों में उत्कृष्ट शिक्षण संस्थान तैयार किए जा रहे हैं। अवसरों की समानता की तरफ एक और बड़ा कदम है। मुझे विश्वास है कि इन सभी जिलों के युवाओं को जब अपने घर के पास ही अच्छे संस्थान मिल जाएंगे तो वो अपने टैलेंट को और निखार पाएंगे, अपनी स्किल को और तराश पाएंगे।